इसलिए बता रहे हैं कि आप लोग धोखे में मत रहना। सत्संग का फ्री मिलता है, वो क्या कहते हैं, कूपन, टोकन, कूपन जो भी हो, फ्री मिलता है, एक दिन पहले मिल जाता है। अब वहां पांच लोग खड़े हुए एक परिवार के और ले गए। इसके बाद वो पांच लोगों को एक एक हजार, दो दो हजार का बेच दिया। अब वो आके सत्संग में बैठने के लिए जब, तो उसकी अवस्था लिखी जाती है और उसका लिंग परिचय की पुल्लिंग है या स्त्रीलिंग है, तो मान लो पांच स्त्रीलिंग लिखे हुए नाम है और उनमें पांच पुरुष आ रहे हैं, अवस्था अलग है, उनका आधार कार्ड अलग है। तो उनसे पूछा गया कि आप कैसे, आपका तो कूपन है नहीं, आपका टोकन तो है नहीं। तो उन्होंने कहा मैंने एक हजार में खरीदा, मैंने इतने में खरीदा। ये अपराध है, ना सुनने वाले को लाभ मिलेगा और ना बेचने वाले को, दोनों को पाप लगेगा। जब यहां नहीं लिया जाता तो कोई भी ऐसी गंदी हरकत करके यहां ना बैठे कि हम दो हजार में खरीद के आ रहे हैं, तुम्हारे को पाप लगेगा। तुम यहां आकर के स्वयं खड़े होकर लीजिए, नहीं है तो गली में बैठ के सुन लीजिए। क्यों आप गंदी आदत कर रहे हो, क्यों दूसरों को बढ़ावा दे रहे हो गंदगी के लिए? जब यहां एकांतिक के लिए और सत्संग के लिए बिल्कुल फ्री है, आप एकदम आइए, एक दिन पहले आइए और जो टोकन या कूपन जो भी कहा जाता है वो स्वीकार कीजिए और आप आकर के, किसी के लिए कोई फीस नहीं। अब दर्शन कराने के लिए इसलिए बंद करवा दिया, दर्शन कराने के लिए आ रहे हैं दो हजार, ग्यारह हजार।